दोस्तों अगर आप एक Paytm B C agent हैं तो आपको ये वीडियो ज़रूर देख लेनी चाहिए, क्योंकि Paytm ka ATM four point one point zero यानी अभी अभी एक बहुत बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है दोस्तों, और आपको ये वीडियो ज़रूर देख लेनी चाहिए। और इस अपडेट में क्या है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अब आपको कमीशन नहीं दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप अगर केवाईसी कर रहे हैं तो आपको कमीशन नहीं दिया जाएगा। अब Paytm बीसी एजेंट बनने में मुझे कोई लाभ नहीं दिख रहा है दोस्तों। आ, मैं आपको आज लाइव प्रूफ दिखाऊंगा और कमीशन भी दिखाऊंगा, कितना मिला, क्या मिला, क्यों नहीं मिल रहा, ये सब बताऊंगा दोस्तों। आ, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए आए हो तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों आज की इस नई वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। आ, तो दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ मैंने Paytm ka ATM को लॉगिन किया हुआ है और ये मेरा Paytm ka ATM है। तो मैं यहाँ पर बैलेंस आप पहले देख लीजिए, ट्वेंटी नाइन रुपीज़ मेरे इसमें अभी हैं पैसे। और मैं जैसे ही व्यू पासबुक पर क्लिक करता हूँ तो आप सबसे पहले तो यहाँ देखिए, यहाँ पर मुझे कमीशन मिला था, ये देखिए बारह मार्च को मुझे दो सौ बावन रुपये मिले थे, कम मिले थे। मैंने इस पर भी एक वीडियो पहले ही बना दिया था। ज़्यादा केवाईसी किया, कम पैसे मिले, क्यों मिले, इस पर मैं मैंने वीडियो पहले ही बना दिया है। डिस्क्रिप्शन में इसका वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर एक सौ बयालीस रुपये अठारह मार्च को और इकहत्तर रुपये दो अप्रैल को, और आप यहाँ ट्वेंटी फोर रुपीज़ बीस मई को, यानी कमीशन कम होता चला गया। और बीस मई के बाद आप देख सकते हैं आज कितना तारीख है, यानी आज है छः जून, सात सात जुलाई सॉरी। और तो आप देख सकते हैं कितने दिन हो गए, महीना का महीना हो गया दोस्तों, और कमीशन नहीं मिला। क्यों नहीं मिला, इसका बहुत बड़ा रीज़न है दोस्तों। मैं आपको बता दूं कि कमीशन मुझे इसीलिए नहीं मिला। और यहाँ आप देख सकते हैं जब से इसमें नोटिफिकेशन नहीं आया, मुझे कल परसों ही नोटिफिकेशन मिला, तो मैंने जिसे जब इसको देखा तो मैं दंग रह गया दोस्तों, परेशान हो गया। और मुझे लगा कि अब मेरा कमीशन, मैंने बहुत सारी केवाईसी की दोस्तों, मुझे कमीशन नहीं मिलेगा दोस्तों। क्यों नहीं मिलेगा, मैं आपको इसका रीज़न बता देता हूँ। तो मैं जैसे ही नोटिफिकेशन पर क्लिक करता हूँ तो आप साफ साफ यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ये देखिए, keep earning commission by doing K Y C with PAN card. मैंने बहुत सारी केवाईसी यानी तकरीबन साठ सत्तर केवाईसी यहाँ पर बिना पैन कार्ड के कर डाली हैं दोस्तों इस पिछले महीने में। और यहाँ देखिए नीचे, dear B C sorry dear B C a gentle reminder, there is no commission, समझे, there is no commission on K Y C. अब आपको कमीशन नहीं मिलेगा केवाईसी पर विदाउट पैन कार्ड के, यानी मेरी जो पीछे वाली जो सारी की सारी जो केवाईसी हैं वो बेकार गई दोस्तों। मैंने बहुत मेहनत से ये केवाईसी की थी, वैसे तो कस्टमर अपने आप ही आए थे, लेकिन उसमें कोई मुझे लाभ नहीं हुआ है दोस्तों।
और for continuous earning please facility customer K Y C with PAN card. आप देख सकते हैं नीचे फॉर कंटिन्यूस अर्निंग, यानी अगर आपको अपनी अर्निंग कंटिन्यूस रखनी है, अगर अर्निंग आपको करनी है तो आपको के वाई सी पे पैन कार्ड को अटैच करके करनी होगी। तो यही दोस्तों बहुत बड़ा अपडेट है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो मिलता हूँ कुछ नया अपडेट लेकर अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।